धरती से आकाश की ओर हम जब भी देखते हैं, वहां टिमटिमाते लाखों करोड़ों तारे बहुत आकर्षित करते हैं और खासकर रात में जब पूरी तरह से अंधेरा हो और उस वक्त हम जब तारों को देखें तो कितना आकर्षक लगता है। और कई बार मन में यह ख्याल भी उठता है कि काश हम भी वहां तक पहुंच पाते, हम भी space की सैर कर पाते। लेकिन space में जाना, वहां रहना और वहां से वापस लौटना इतना आसान नहीं है। और इसी वजह से मुश्किलों का सामना करते हुए दो एस्ट्रोनॉट्स इस वक्त आईएसएस यानी इंटरनेशनल space स्टेशन में फंसे हुए हैं और उनमें से एक है भारतीय मूल की बेटी सुनीता विलियम्स। जी हां, उनके साथ हैं उनके सहयोगी वॉल्मर और अभी उनका जो स्पेसक्राफ्ट था वो तो धरती पर लौट आया है, जिसका कि बोइंग स्टारलाइनर नाम है, वो धरती पर सेफली लैंड कर गया है। अमेरिका के व्हाइट सैंड्स हार्बर पर इसे लैंड करवाया गया पैराशूट्स और एयरबैग्स की मदद से। लेकिन अफसोस की अभी सुनीता और बुच वॉल्मर वापस नहीं आए हैं। कितना समय लगेगा सुनीता और वॉल्मर को वापस आने में? क्या वो परेशानियां हैं जिसकी वजह से वो दोनों अभी वहां फंसे हुए हैं और क्या ये खतरनाक है? क्योंकि एक हफ्ते के लिए ये दोनों वहां पर गए थे और इतना समय उन्हें वहां बिताना पड़ रहा है, कितनी परेशानियां होंगी इस बारे में भी आपको बताएंगे। फिलहाल ये महत्वपूर्ण खबर है कि अब बहुत जल्द उन्हें वापस लाए जाने की तैयारी है, उसकी क्या प्लानिंग है और कैसे वो वापस आएंगे इस पर भी करेंगे बात। नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी और आप देख रहे हैं News18 का ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं भारतीय मूल की बेटी सुनीता विलियम की, जो कि इंटरनेशनल space स्टेशन में इस वक्त कहा जाए तो फंसी ही हुई हैं। हालांकि उन्हें एक हफ्ते के लिए वहां भेजा गया था, अब एक हफ्ते के लिए वो वहां गई, लेकिन इतना समय उन्हें हो गया है और अभी कुछ और समय उन्हें लग सकता है, करीब दो से ढाई महीने से भी ज्यादा का समय उन्हें लग सकता है। ये सब प्रोसेस, ये सब प्लानिंग का मैं समय बता रहा हूं, उसके बाद उसे एग्जीक्यूट करने में कितना समय लगेगा उस बारे में कुछ भी कह पाना जल्दबाजी होगी और हो सकता है कि उससे भी ज्यादा समय इस बारे में लग सके। फर्ज कीजिए आप कहीं जाने वाले हैं, आप किसी रिलेटिव के यहाँ किसी टूर पर कहीं घूमने के लिए जा रहे हैं और आपको जाना है सिर्फ दो दिन के लिए। आपने दो दिन की पैकिंग की, आप मेंटली प्रिपेयर होकर चल दिए और वहां पर गए और वहां जाकर आप फंस गए और वहां आपको दो दिन के बजाय दो महीने या दो साल निकालने पड़े, तो फिर आपके दिल पर, आपकी अरेंजमेंट्स पर क्या गुजरेगी। अब सोचिए कि सुनीता विलियम अपने सहयोगी वॉल्मर के साथ वहां सात दिन के लिए गई थी और ये कोई आसपास नहीं है, ये इंटरनेशनल space स्टेशन की हम बात करें जहां पर धरती का बिल्कुल भी एक भी एनवायरमेंटल सुविधा वहाँ पर नहीं, ना तो वहाँ पर आपको डायरेक्टली ऑक्सीजन मिलेगी, ना वहाँ पर आपको ग्रेविटी मिलेगी और ना ही वहाँ आप ठीक से चल सकते हैं। खाने के लिए भी उस तरह की रसीली चीज़ें जो धरती पर ताज़ा पैदा हो रही हैं और हम खा रहे हैं और हम उसका आनंद ले रहे हैं, वो भी वहाँ पर नहीं होगा। घर परिवार नहीं है, लोग नहीं हैं और कोई भी तरीका ऐसा नहीं है जिससे कि वो अपने घर को मिस करने से बच सकें। हालांकि इस वक्त सुनीता विलियम्स और उनके सहयोगी वॉल्मर दोनों ही स्पेस स्टेशन में मौजूद हैं। उनका जो स्टारलाइनर जो एयरक्राफ्ट उन्हें वहां लेकर गया था, उसमें कुछ परेशानी आ जाने की वजह से उसे वापस बुलाना पड़ा, वो भी विदाउट क्रू। दरअसल उसमें हीलियम लीकेज हो रहा था और हीलियम लीकेज होने के साथ साथ उसमें जो थ्रस्टर्स होते हैं, space में आपको ड्रैग नहीं मिलेगा, आपको घर्षण नहीं मिलेगा, तो इसलिए वहां पर प्रेशर जनरेट करने के लिए थ्रस्टर्स लगे होते हैं जो स्पेसक्राफ्ट को टर्न करना, दाएं बाएं घुमाना या फिर आगे या पीछे करने के लिए, अप डाउन करने के लिए उन थ्रस्टर्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। उन थ्रस्टर्स में से किसी एक दो थ्रस्टर में कमी आ गई थी, जिस वजह से उसे क्रू के साथ वापस लाना काफ़ी चुनौती भरा हो सकता था। कल्पना चावला के साथ भी कुछ उसी तरह की घटना हुई जिसमें उनके स्पेसक्राफ्ट में कमी आ गई थी और वो धरती की तरफ लौटी, लेकिन धरती पर लैंड नहीं कर पाई। उस गलती को nasa बिल्कुल भी दोहराना नहीं चाहता और nasa के ये दोनों ही एस्ट्रोनॉट्स बहुत ही अनुभवी और बहुत ही सुलझे हुए व्यक्ति हैं और इनके द्वारा जो भी अब तक ऑपरेशंस अंजाम दिए गए हैं, चूँकि स्पेस स्टेशन में रहकर ये लोग रिसर्च करते हैं वहाँ के वातावरण को लेकर और वहाँ से धरती पर आने वाली इंफॉर्मेशंस के बारे में, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, एनवायरनमेंट और सभी क्षेत्र में लाभ देने वाले रिसर्च होते हैं। और साथ ही अब जो प्लानिंग चल रही है वो प्लानिंग मैं आपको बताऊं, क्योंकि 24 अगस्त को जब ये डिसाइड किया गया कि वापस बुलाया जाएगा दोनों ही एस्ट्रोनॉट्स को, वो भी पूरे साजो सामान के साथ और कोई भी रिस्क नहीं लिया जाएगा। हालांकि स्पेस स्टेशन से वापस लौटना बहुत रिस्की होता है और इसमें बहुत ज़्यादा अनुभव, सटीकता और सभी जो आयाम है वो साथ में मैच करने चाहिए, अन्यथा किसी भी तरह की दुर्घटना हो सकती है। हम उम्मीद करते हैं कि सब कुछ सुरक्षित रहे, लेकिन 24 अगस्त को डिसाइड हुआ कि अभी स्टारलाइनर को वापस बुलाया जाएगा, वो भी विदाउट क्रू। उसके बाद ये तय हुआ कि अब दोनों जो हमारे एस्ट्रोनॉट्स हैं nasa के, उन्हें वापस कैसे बुलाया जाएगा। उसके बारे में कुछ डिटेल्स आई हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। भारतवंशी अमेरिकी एस्ट्रोनॉट सुनीता विलियम को और उनके सहयोगी butch wilmore को वापस बुलाने के लिए 5 जून 2024 को जो रवाना हुए थे, अब तैयारी की जा रही है। nasa एक नया प्लान बना रहा है। वो प्लान है nasa का spacex crew 9 मिशन, जिसके तहत दोनों ही एस्ट्रोनॉट्स को धरती पर वापस बुलाया जाएगा। और अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है अब तक कि फरवरी 2025 तक उन्हें वापस बुलाया जा सकता है। अभी इस वक्त जो वहाँ पर हालात हैं, उन हालातों को वो समझ रहे हैं, उनसे जूझ रहे हैं। चूँकि सात दिन के लिए वो गए थे और इतना समय गुजर जाने के बाद अब उन परिस्थितियों में उन्हें कई तरह की परेशानियां, मसलन शारीरिक तौर पर, मसलन डाइजेशन के संबंध में और साथ ही कुछ एक जो होम सिकनेस की परेशानियां होती हैं वो उन्हें हो रही हैं। हालांकि दोनों अनुभवी एस्ट्रोनॉट्स हैं तो उन परेशानियों से, उन चुनौतियों से वो बहुत बेहतर तरीके से आ, सामना कर रहे हैं और बीच-बीच में उनके कुछ वीडियोस भी आते रहे हैं, मैसेजेस वो भेज रहे हैं और संभव है कि वो भी अपनी तरफ से ये कोशिश कर रहे हैं कि लोगों तक पैनिक ना हो, लोग इस बारे में चिंता ना करें, वो हम सुरक्षित हैं। हालांकि वो कितने परेशान हैं या कितनी परेशानी उन्हें हो सकती है, इस बात का अंदाज़ा आप उसी बात से, उदाहरण से लगा सकते हैं जो दो दिन वाला उदाहरण मैंने आपको दिया था कि आप दो दिन के लिए कहीं जाए और आपको दस दिन पंद्रह दिन से ज़्यादा का समय लग जाए, तो मेंटली प्रिपेरेंस नहीं होती है तो वो कई बार परेशानी का कारण भी बन जाती है। हालांकि अब तैयारी कर ली गई है कि जो 24 अगस्त को डिसीजन हुआ उसके बाद अब एक और मीटिंग में ये डिसाइड किया गया nasa के द्वारा, जिसमें कि बोईंग स्टारलाइनर के अब सफलतापूर्वक लैंड करने के बाद जो स्पेसक्राफ्ट क्रू नाइन मिशन है वो लॉन्च किया जाएगा और सुरक्षित तरीके से सुनीता विलियम्स को वापस धरती पर लैंड कराया जाएगा उनके सहयोगी के साथ। हम उम्मीद करते हैं कि सुनीता अपने सहयोगी के साथ सुरक्षित तरीके से वापस लौटेंगी और वो जल्द लौटें, इसकी हम कामना करते हैं। कमेंट सेक्शन में आप सभी का वेलकम रहेगा कुछ इस वीडियो के बारे में और इस ऑपरेशन के बारे में या कुछ और अपनी राय अगर आप देना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं।